ये कहानी है धनीपुर नाम के एक गांव की, जहां का सरपंच बड़ा ही लालची और बेईमान था। वो हर काम में बेईमानी करता था और गांव वालों को भी हमेशा लूटने में लगा रहता था। सब गांव वाले भी अब उससे परेशान हो चुके थे। उसी गांव के पास से एक बार एक चुड़ैल जा रही थी। उसने सरपंच को लोगों के ऊपर अत्याचार करते हुए देखा तो चुड़ैल ने सरपंच को सबक सिखाने का फैसला किया। तेरे जैसे लालची इंसान ही पूरे समाज के लिए खतरा है। तुझे तेरे किए की सजा तो मिलनी ही चाहिए। तो दोस्तों, आगे देखते हैं किस तरह इस चुड़ैल ने सरपंच को सबक सिखाया।
सरपंच जी, यह मेरा काम कब से अटका हुआ है? आपने बोला था इस हफ्ते हो जाएगा।
देख सुखिया, इस काम के तुझे पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। अगर तू इन पैसों का इंतजाम नहीं कर सकता तो मेरे पास मत आना।
सुखिया बेचारा वहां से दुखी मन लेकर चला जाता है। सरपंच के परिवार में उसकी पत्नी, उसका बेटा और एक बेटी थी और वो सब भी सरपंच के जैसे ही लालची और बेईमान थे। माँ, आज जब मैं अपनी सहेली की शादी में गई थी तो मुझे वहां पर किसी की ये सोने की बाली गिरी हुई मिल गई और मैं इसको चुपके से उठाकर ले आई। <laughs> बहुत अच्छा किया मेरी बेटी, तू कितनी समझदार है। लेकिन सरपंच के घर में एक सदस्य और भी है जो इन सारे लालचियों के जैसे नहीं है। वो है सरपंच के बेटे माधव की पत्नी गीता। बहुत ही सुंदर और सुशील, सबका ध्यान रखने वाली, लेकिन इस घर में सब उसको ज्यादा पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो हमेशा सच्चाई और ईमानदारी की बातें करती थी। गीता उन दोनों माँ बेटी के पास आ जाती है और ये तुमने अच्छा नहीं किया बिंदु, देखो जिसकी ये बाली है वो वहां पर कितना परेशान हो रही होगी। तुम जाओ और ये बाली उसी घर वालों को देकर आओ। देख बहू, तू चुपचाप जाकर अपना काम कर, आ गई हमको पाठ पढ़ाने। तेरा बाप भी तो सरपंच है, उसने दहेज में कितना कम सामान दिया है, वो भी तेरे जैसे उपदेश देता है ना, इसीलिए। बेचारी गीता वहां से चुपचाप चली जाती है। रात हो जाती है। एक आदमी अपने घर की तरफ जा रहा था। घना अंधेरा था। तभी उसको महसूस होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। जब वो पीछे देखता है तो उसको कोई नहीं दिखता। वो फिर से आगे की तरफ बढ़ जाता है।
हे भगवान, आज तो बहुत रात हो गई है। यह सरपंच अपने इन गलत कामों की वजह से मुझे किसी बड़ी मुसीबत में फंसा देगा किसी दिन।
तभी उसके सामने एक चुड़ैल आ जाती है। अचानक से चुड़ैल को सामने देखकर वो इंसान डर जाता है और वहां से भागने की कोशिश करता है। वो चुड़ैल उसकी पिटाई करना शुरू कर देती है। घसीटा राम, इतनी रात को मेरा भोजन बनने के लिए ही आया है तू। <laughs>
नहीं नहीं, मुझे मत मारो, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो।
लेकिन वो चुड़ैल घसीटा को अपने साथ लेकर चली जाती है। वहीं सरपंच के घर पर माधव गीता के ऊपर गुस्सा कर रहा था। वो बेचारी एक कोने में बैठकर रो रही थी। सरपंच उसकी पत्नी और बेटी भी वहीं पर खड़े हुए थे और हंस रहे थे।
तेरी इतनी हिम्मत कि माँ से ज़ुबान लड़ाने चली है तू। अपने ज्ञान की बातें अपने पास रखा कर तू, समझी?
लेकिन लेकिन मेरा कसूर क्या है? मैंने तो बिंदु को इतना ही कहा था कि इस तरह किसी की चीज़ उठाना अच्छी बात नहीं।
माधव तो इसको अच्छी तरह से समझा दे कि चुपचाप बस नौकरानी के जैसे काम करती रहा करें और किसी के काम में कोई दखल अंदाजी ना करे।
ये सारा नज़ारा वहाँ से गुजरी हुई चुड़ैल भी देख रही थी। उसको बेचारी गीता पर दया आ रही थी और सरपंच और उसके परिवार पर गुस्सा आ रहा था। गीता को देखकर तो मुझे अपनी कहानी याद आ गई। मैं इन जालिम लोगों से इस मासूम को बचा कर रहूँगी। अगले दिन सरपंच और माधव घर से बाहर अपने अपने काम के लिए जा चुके थे। घर पर सरपंच की पत्नी बिंदु और गीता थे, जो अपने अपने कमरे में आराम कर रही थी। माँ, देखो तो आज इस महारानी को क्या हुआ है? कितने आराम से सो रही है। क्या अभी सो रही है? चल, अभी चल, उसके बाल खींचकर बाहर निकालती हूँ। दोनों माँ बेटी गीता के पास पहुँच जाते हैं और जैसे ही वो गीता को मारने की कोशिश करती है, गीता ज़ोर से हाथ उठाती है। सरपंच की पत्नी दूर जा गिरती है। गीता उठकर खड़ी हो चुकी थी, लेकिन अब वो गीता नहीं बल्कि एक चुड़ैल लग रही थी। बहुत आराम कर लिया तुम दोनों माँ बेटी ने। दोनों माँ बेटी गीता का ये रूप देखकर थरथर काँप रही थी। उनको समझ नहीं आ रहा था कि ये गीता अचानक चुड़ैल कैसे बन गई। आज से इस घर का सारा काम तुम दोनों करोगी। घर की साफ़ सफ़ाई, कपड़े धोना, बर्तन मांजना, सब कुछ समझ गई तुम दोनों? हाँ हाँ, तुम जैसा कहोगी हम वैसा ही करेंगी। ठीक है, जाओ और दोनों काम पर लग जाओ। दोनों माँ बेटी घर का काम करने में लग जाती हैं। शाम होने पर जब माधव और सरपंच घर आते हैं तो सरपंच की पत्नी उसको सारी बात बता देती है। माधव बेटा, सुबह से ही उस चुड़ैल ने हमको काम पर लगा रखा है। आ, मेरी तो कमर ही टेढ़ी हो गई है।
माँ, तुम चिंता मत करो, मैं अभी जाकर देखता हूँ कौन सी चुड़ैल घुस गई है उसके अंदर।
माधव कमरे में जाकर गीता के पास जाता है और उसके साथ मारपीट करने लगता है।
तेरी इतनी हिम्मत, तू मेरी माँ को परेशान करे और घर का सारा काम उनसे कराए।
लेकिन लेकिन मेरी बात तो सुनिए। माधव गीता की एक नहीं सुनता और उसको मारना शुरू कर देता है। अब उसके पास सरपंच, उसकी पत्नी और बिंदु भी आ गए थे और सब मिलकर उसे मारने लगे थे। कि अचानक ज़ोर से बिजली कड़कती है और वो सारे दूर जा गिरते हैं। गीता अब चुड़ैल बन चुकी थी और अब वो सबकी खबर ले रही थी। तुम सबने क्या सोचा कि सब मिलकर एक निर्दोष पर अत्याचार करते रहोगे और वो तुम्हें कुछ नहीं कहेगी? ये सच है कि गीता तुम्हारे जुल्म उम्र भर सह सकती थी, लेकिन अब गीता के साथ मैं हूँ। ज्वाला! अगर किसी ने इसकी तरफ़ आँख भी उठाकर देखा तो उसकी आँखें फोड़ दूँगी। चुड़ैल एक एक करके उन चारों के पास जा रही थी और उनकी पिटाई भी कर रही थी। इस बेचारी ने तुमको माँ का दर्जा दिया और तुमने इस पर अत्याचार किए। चुड़ैल बिंदु के पास आ गई। तुझे इसने अपनी छोटी बहन समझकर सही बात बताई तो तू उल्टा इसको ही गलत बोल रही है। चुड़ैल सरपंच और माधव को भी हवा में उल्टा लटका देती है। और तुम दोनों ने भी इसको नौकरानी समझा हुआ है। आज मैं तुम सबको जान से ही मार दूँगी।
अरे देखो चुड़ैल रानी, हमको माफ़ कर दो। अब हम गीता पर कोई भी जुल्म नहीं करेंगे और इसको अपनी बेटी की तरह ही रखेंगे।
हाँ हाँ हम सब गीता को अपनी बेटी की ही तरह रखेंगे। हमको माफ़ कर दो। ठीक है, मैं आज तो सबको माफ़ कर रही हूँ, लेकिन ये याद रखना, अगर दोबारा कभी किसी ने भी गीता को परेशान करने की सोची भी तो मैं उसको नहीं छोड़ूँगी।
नहीं नहीं, हम दोबारा ऐसा कभी सोचेंगे भी नहीं।
और हाँ सरपंच, मैंने तेरे बारे में भी बहुत सुना है कि तू गाँव वालों को बहुत तंग करता है। तू भी अपना लालच कम कर, वरना तेरे लिए ठीक नहीं होगा ये।
चुड़ैल जी, ये आपने बोला और लो, इधर मैं सुधर गया। अब आपको कोई शिकायत का मौका नहीं दूँगा मैं।
चुड़ैल गीता के शरीर से निकलकर वहाँ से चली जाती है और गीता वहीं पर बेहोश पड़ी हुई थी। चारों गीता के चारों तरफ़ खड़े थे। गीता को होश आ जाता है और वो सबको अपने पास देखकर हैरान थी। क्या बात है माँ जी, आप सब यहाँ पर और मैं यहाँ पर कैसे आ गई? कुछ नहीं बेटी, तुझे चक्कर आ गया था और तू बेहोश हो गई थी। ये ले, पानी पी ले। गीता को सब कुछ बड़ा ही अटपटा लग रहा था। कहाँ तो सब उसको सांस लेने की भी फुर्सत नहीं देते थे और आज उसको पानी पिला रहे हैं। गीता मनी मन सोच रही थी कि कुछ तो गड़बड़ है, लेकिन उसको चुड़ैल के बारे में कुछ भी पता नहीं चला। लेकिन अब गीता खुश थी, क्योंकि अब घर के सब लोग सुधर गए थे। वो गीता से बहुत अच्छा बर्ताव करते थे और घर के कामों में भी उसका हाथ बटाते थे। गीता को खुश देखकर वो चुड़ैल भी खुश थी। मुझे खुशी है कि मैं इस बेचारी गीता के कुछ काम आ सकी। काश मेरी ज़िंदगी में भी कोई ऐसी चुड़ैल आ जाती तो मैं भी गीता के जैसे हँसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रही होती।
चुड़ैल वहां से चल देती है।